मुख्यमंद्री भूपेश बगेल ने प्रदेश के 11 नगरी निकायों के लिए 67 करोड 13 लाख रुपे के विकास कार्यों का लोकारपन और भूमी पूजन किया साथ ही उन्होंने बीरगाओं में राजीव आश्रय योजना के तहर पट्टा वित्रण के शुरुआद भी की पादन करने वाला पहला राज्य बन गया है रोजगार के सबसे जाधा अवसरों का निर्माण करने के लिए सुराजी गाओं योजना भी शुरू की गई है पादन के लिए अपने अधिकालियों को बेजा संसंत के किसी मामले की इस्ताई समीधी ले इसे वे देश में लागू करने की मांग के में सर्काद की मुख्यमंत्री ने बीर गाओं में करीब एक हजार पात्र हित ग्राहियों को पट्टा देने के लिए निर्देश अधिकारियों को दे दिये है